जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे dainikrashifal की। dainikrashifal में आपकी राशि के राशिफल की चर्चा करेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं, आज का राशिफल जान लेते हैं। आज आपका साहस बढ़ा हुआ रहेगा, संबंधों का लाभ मिलेगा, करियर कारोबार में रुचि रहेगी, महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे, कम दूरी की यात्रा संभव है, महत्वपूर्ण मामलों में तेजी दिखाएं, आलस से बचें, मेहनत पर विश्वास रखें, लोगों के कार्यों की सराहना करें, सम्मान दें उनको। आज का दिन नई शुरुआत के लिए सही है, किसी नए अवसर में जिंदगी बदलने की क्षमता है, लेकिन आपको उसे समय रहते पकड़ना होगा। समय रहते लिया गया निर्णय आपके लिए काफी महत्वपूर्ण एवं लाभकारी बदलाव ला सकता है। आज के दिन अपनी दिनचर्या में अच्छे परिवर्तन लाने की कोशिश कर सकते हैं। साहस पराक्रम में आज के दिन वृद्धि देखने को मिलेगी और कुछ जातक शेयर बाजार में पैसा आज के दिन लगा सकते हैं। पारिवारिक जीवन में छोटे भाई बहनों के साथ अच्छा समय आज आप बिता सकते हैं। आप आत्मनिर्भर महसूस कर रहे हैं। अभी आप आत्मनिर्भर महसूस कर रहे हैं। अकेले रहने के लिए समय निकालें। खुद पर विश्वास और प्रियजनों का प्यार आज आपको आपके कार्य क्षेत्र में, आपके ऑफिस में प्रशंसा का पात्र बनाएगा। कर्तव्यों और दायित्वों के बीच एक प्रेम और नफरत जैसा संबंध है, इसलिए सब्र से काम लें, धैर्य से काम लें। अगर हम चाहें तो आत्मविश्वास और परिश्रम के सहारे भाग्य खुद बदल सकते हैं और अगर हमें भाग्य लिखना नहीं आता तो परिस्थितियां भाग्य स्वयं लिख देती हैं। व्यापार या नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हैं तो ये समय उचित है। अपने विकास के लिए नए कार्यों और नए अवसरों को खोजें। अब आपकी सभी योजनाएं आपके जीवन की बेहतरीन योजनाएं साबित हो सकती हैं। आपको अन्य लोगों की भी पूरी मदद मिलेगी। खुद पर विश्वास रखें, आप साधारण को भी असाधारण में बदल सकते हैं। बस कुछ करने की हिम्मत करें। आप विश्वसनीय, दृढ़ और सक्रिय हैं। आप आज अगर किसी भी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो अपनी शारीरिक भाषा पर ध्यान दें। कुछ जातक आज संपत्ति खरीदने की योजना भी बना सकते हैं। आपका उदार स्वभाव आज आपके लिए कोई खुशनुमा पल लेकर आ सकता है। आज आपको पैसा उधार देने से बचना चाहिए। अगर आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को अनदेखा करेंगे तो परिवार के सदस्यों से वाद विवाद संभव है। नई योजनाएं आकर्षक होंगी और अच्छी आमदनी का जरिया साबित होंगी। दिन की शुरुआत भले ही थोड़ी थकाऊ रहे, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे फल मिलने लगेंगे। दिन के आखिर में आपको अपने लिए समय मिल पाएगा और आप किसी करीबी से मुलाकात करके इस समय का सदुपयोग कर सकते हैं। कोई शुभ समाचार मिलने से दिन बहुत ही खुशनुमा व्यतीत होगा। घर में नजदीकी संबंधियों के आगमन से प्रसन्नता बनेगी, मिलेगी। फाइनेंस संबंधी कार्यों में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। इस समय लाभदायक परिस्थितियां बन रही हैं। अपनी ऊर्जा और क्षमता का भरपूर सदुपयोग करें और लापरवाही और आलस जैसी बातों, बातें अपने ऊपर हावी ना होने दें। बहुत अधिक सोच विचार करने से कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हाथ से निकल भी सकती है। पति पत्नी के बीच सुखद तालमेल रहेगा। किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको ऊर्जावान और तरोताजा कर देगी। आज किसी बात को लेकर मन में अप एंड डाउन बने रहेंगे। पिछले कुछ दिनों से अलग-अलग दिशाओं में आपका मन भाग रहा है और निर्णय लेने में आप असमर्थ रहेंगे। अपने कार्यस्थल पर मुद्दों के बारे में स्पष्ट और उचित निर्णय लेने में सक्षम होंगे। आज आपको किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संपर्क में आने की संभावना है जो आपके भविष्य के लिए बहुत प्रभावशाली साबित होगा। आज आप चिंता से राहत महसूस करेंगे और आपका उत्साह भी बढ़ा रहेगा। आपको मित्रों और सगे संबंधियों से लाभ हो सकता है। किसी मुलाकात में मित्रों के साथ आनंद मना सकेंगे। प्रियजन की निकटता और वैवाहिक जीवन की मधुरता का आनंद ले सकेंगे। आपको वित्तीय लाभ होगा और समाज में मान सम्मान प्राप्त कर सकेंगे। करियर में अनुकूलता बनी रहेगी। व्यापार में उम्मीद से अच्छी सफलता मिलेगी। कामकाज अच्छा रहेगा। बिजनेस में प्रभावी रहेंगे। व्यावसायिक गतिविधियां बेहतरीन रहेंगी। इंश्योरेंस पॉलिसी आदि से संबंधित बिजनेस में फायदेमंद स्थितियां बन रही हैं। जो लोग इंश्योरेंस बिजनेस से जुड़े हैं उनको आज फायदा हो सकता है। इस समय कंपटीशन भी बढ़ा रहेगा और नौकरी में किसी सहयोगी की गतिविधियों से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। आप अपनी कठोर मेहनत के बल पर मान्यता और प्रतिष्ठा अर्जित करेंगे। आपके खर्चों में वृद्धि हो सकती है, इसलिए अपने खर्चे और निवेश को कम करें। जातक आज करियर क्षेत्र में उन्नति पा सकते हैं। आईटी क्षेत्र में अगर आप कार्यरत हैं तो आपको कोई प्रोजेक्ट आज के दिन पूरा हो सकता है। पारिवारिक जीवन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। आज के दिन आपके आत्मविश्वास में भी वृद्धि होगी और सुनियोजित ढंग से आगे बढ़ेंगे। बेहतर परिणाम मिलेंगे। नए लोगों से मेलजोल बढ़ाएंगे। संबंधों में सहज रहेंगे। करियर कारोबार में अच्छा करेंगे। स्मरण शक्ति बढ़ेगी। निजी मामले अनुकूल रहेंगे और व्यापारिक मामलों में बेहतर रहेंगे। लाभ बढ़ेगा। योजनाओं को गति देंगे। सक्रियता से कार्य करेंगे। कार्य व्यापार बढ़ते रहेंगे। आपके प्रभाव में वृद्धि होगी। प्रबंधन से जुड़ेंगे। आज आप लंबे समय की योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करेंगे। आप अपनी सकारात्मक और संतुलित सोच के द्वारा घर और व्यापार संबंधी किसी भी परेशानी का हल निकालने में आज सक्षम रहेंगे।
रचनात्मक और धार्मिक क्रियाकलापों के प्रति भी रुझान बढ़ेगा। चुनौतियों को स्वीकार करना आपके लिए उन्नति के भी मार्ग खोलेगा। अचानक ही कुछ ऐसे खर्चे सामने आएंगे कि जिन पर कटौती करना बहुत मुश्किल होगा। ये समय व्यापार पर बहुत अधिक फोकस करने का है। आपकी सूझबूझ कार्यस्थल की व्यवस्था को उचित बनाकर रखेगी। सरकारी नौकरी में किसी भी प्रकार के अनुचित कार्य में दिलचस्पी ना लें। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो इस बात का ध्यान रखें। और प्रेम की भावना आज के दिन बढ़ेगी। परिजनों की सुने आज आप अपने परिवार के सदस्यों की आज आप सुने तो अच्छा रहेगा। प्रेम प्रदर्शन में आगे रहेंगे। संस्कारों को बढ़ावा मिलेगा। व्यर्थ के बाद विवाद में आज आपका दिन जा सकता है। अपने साथी के साथ आज किसी भी मुद्दे को उठाने से बचें। इस समय शांत रहें। अपने साथी के तर्क को समझें और उससे विवाद ना करें तो अच्छा है। अपने साथी का ध्यान उन खुशनुमा पलों की तरफ ले जाएं जो आपने अभी तक उनके साथ में बिताए थे। तन्हाई या अकेलेपन से बचने के लिए अपने और अपने प्रेमी या प्रेमिका के बीच में दूरियां ना आने दें। ध्यान रखें, रिश्ते में मनमुटाव होना स्वाभाविक है, बस समय रहते इन्हें दूर कर लें। आज आप अपने प्रेमी या प्रेमिका की अतिरिक्त देखभाल से ये साबित कर देंगे कि आप एक अच्छे साथी हैं, आप एक अच्छे पार्टनर हैं। अपने पार्टनर के साथ बेहतर समझ बनाने के बारे में खुद से सवाल कर सकते हैं। आप इसी समय किसी और से भी प्रभावित हैं, लेकिन ये केवल एक क्षणिक आकर्षण है। अगर आपका पार्टनर अच्छा है तो अपने पार्टनर के साथ अधिक समय बिताएं, इससे आप शांत रह पाएंगे। पार्टनर से बहस करने से बचें। सिंगल लोगों को शादी का प्रपोजल मिल सकता है। आपको किसी बात से, आपकी किसी बात से पार्टनर परेशान हो सकता है, इसलिए सोच समझकर ही कुछ बोलें। आज के दिन लव लाइफ सामान्य रहेगी। प्रियजनों से तालमेल बनाकर रखें। संवेदनशीलता में वृद्धि होगी। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। सभी प्रसन्न रहेंगे। मित्र साथ देंगे। विनम्रता से काम लेंगे। पति पत्नी का आपसी तालमेल अच्छा रहेगा। पारिवारिक और व्यापारिक गतिविधियों को उत्तम बनाएंगे। प्रेम संबंधों में भी और अधिक मजबूती देखने को मिलेगी। लव लाइफ के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। शादीशुदा लोगों को जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। पार्टनर के साथ घूमने फिरने जा सकते हैं। पार्टनर से सुख मिलेगा। स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। व्यक्तित्व प्रभावी रहेगा। समझ बढ़ेगी, साहस बढ़ेगा और बाहर जाते हुए सावधान रहें। गले से संबंधित कोई स्वास्थ्य समस्या हो सकती है, इसलिए तला भुना भोजन खाने से बचें। खान पान और दिनचर्या के प्रति लापरवाही आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। बेहतर होगा कि व्यवस्थित दिनचर्या रखें, स्वस्थ दिनचर्या अपनाएं, तनाव और नकारात्मक बातों से दूर रहें, क्योंकि इसका असर आपकी कार्यक्षमता पर भी पड़ सकता है। आज का दिन आराम से बीतने वाला है। कोई खास काम या चुनौती नहीं होगी। काम के सिलसिले में कहीं जाना भी पड़ सकता है। जितना हो सके सकारात्मक रहें। कुछ खास फैसले आपको करने पड़ सकते हैं। आज आपके नए कदम से जीवन बेहतर हो सकता है। घर के वातावरण में सुख शांति बनी रहेगी। व्यापार में सफलता प्राप्त होगी और सहकर्मियों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा।
तो मित्रों, आज मैंने आपसे आपकी राशि के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।